सैंतालीस हजार के बीच में यहाँ पर सोना वापस आता हुआ नजर आएगा, यानी कि यहाँ से खरीदारी की अपॉर्चुनिटी है। स्वास्तिका फिनमार्ट का मानना है कि तिरेलीस पांच सौ और सैंतालीस के बीच में यहाँ पर एक रेंज रेंज रह सकती है, यानी कि थोड़ा सा रिस्क नीचे की तरफ है, लेकिन वापस भाव फोर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास यहाँ पर आते हुए नजर आएंगे। कॉम ट्रेंड्स यहाँ पर बहुत बुलिश नहीं है, उनको लगता है तिरालीस सात सौ और पैंतालीस के बीच में यहाँ पर रेंज रहेगी। एक्सिस सिक्योरिटीज अब तक के सबसे बेरिश हमें देखने को मिले हैं उनकी तरफ से यहाँ पर लेवल्स तिरालीस पांच सौ, तिरालीस दो सौ तक भी उनको लगता है कि यहाँ पर लेवल्स नीचे में जा सकते हैं। निर्मल बैंग कमोडिटीज का मानना है कि चवालीस और चवालीस छह सौ के बीच में यहाँ पर एक इमीडिएट कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा और एंजल ब्रोकिंग को लगता है कि तिरालीस हजार और सैंतालीस के बीच में यहाँ पर अब एक नियर टर्म में रेंज बनती हुई नजर आएगी। तो ये Brokerage View है जो आज हमने यहाँ पर इन सभी से लिया है कि।
जेफरीज, जेपी मॉर्गन सबके टेक्स आए हैं। सुमित, क्या क्या टारगेट्स दिए गए हैं?
इनफैक्ट वीरेंद्र, इसके अलावा कई घरेलू ब्रोकरेज हाउसेस भी थे, लेकिन सबको भी अगर जोड़ लिया जाए करीब करीब 12-13 ब्रोकरेज हाउसेस हैं जिन्होंने अपनी रिपोर्ट्स पे रखी है। क्रेडिट स्विस पाँच सौ रुपए का टारगेट, न्यूट्रल रेटिंग, यूबीएस 470 का टारगेट, करीब 470 की न्यूट्रल रेटिंग 470 का target, CLSA under perform rating करीब 460 रुपए का टारगेट, मॉर्गन अंडरवेंट रेटिंग करीब 410 का टारगेट, जेफरीज 380 और जेपी मॉर्गन 370। देखिए, ये जो नीचे के आपको टारगेट्स दिखाई पड़ रहे हैं और जो ऑन प्राइस टारगेट है, उन सबने एक ही कंसर्न रेस किया है कि इंटीग्रेशन कैसे होगा, इतना बड़ा एक्विजिशन कंपनी करने जा रही है। लेकिन सबने एक ही सुर में एक बात बोली कि जो एक्विजिशन कंपनी ने किया है ये बिल्कुल सही दिशा में है और सही एक्विजिशन कंपनी ने किया है। एक ही कंसर्न उठेगा कि बहुत बड़े एक्विजिशन को पचाने में थोड़ा समय लगेगा, तो हो सकता है दो क्वार्टर बाद इसका रिफ्लेक्शन आता हुआ दिखाई पड़े, लेकिन एक मेगा एक्विजिशन क्योंकि कंपनी कर चुकी है तो उसका शायद रिफ्लेक्शन भी समय में आए और उस रिफ्लेक्शन का आउटकम भी बहुत बेहतर आता हुआ दिखाई पड़े। इसलिए कंसर्न सिर्फ इंटीग्रेशन है, लेकिन सबने बात बोली है कि जो डिसीजन है वो बिल्कुल सही डायरेक्शन में लिया गया है। तीन दिन से बात कर रहे हैं, पहले हमने बात की टाटा कम्युनिकेशन की, आज खबर भी आई। इसके अलावा एआई इंजीनियरिंग कल जोरदार तेजी में था और आज तीसरा नाम जो बिग ब्रोकरेज रिपोर्ट में आ रहा है वो है Bank of Baroda का। Bank of Baroda पे एक नई रिपोर्ट आई है सीएलएसए की। पहले एक रिपोर्ट कल आई थी सौ रुपए के टारगेट्स के लिए और आज सीएलएसए की नई रिपोर्ट आई है एक सौ पच्चीस रुपए के टारगेट्स के लिए, यानी कि मौजूदा स्तर पिचासी रुपए से करीब करीब चालीस रुपए का अपसाइड अभी भी ये देख रहे हैं। करीब आप मान के चलिए 30 से 40 परसेंट का अपसाइड, पोटेंशियल अपसाइड स्टॉक में आ रहा है। उन्होंने बात साफ की कि इसकी एसेट क्वालिटी को लेकर इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, तो एसेट क्वालिटी फ्रंट पर एक टर्न अराउंड कंपनी दिखा रही है एनपीए साइकिल्स के अंदर। पीपीओपी जो इनकी कोर प्रॉफिट या कोर ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस है वहां पर एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। लास्ट दो क्वार्टर में वहां पर स्ट्रॉन्ग अपटिक आता हुआ दिखाई पड़ा है। कई अटके हुए जो एनपीए थे वहां पर रिकवरी होते हुए दिखाई पड़ रही है और हायर लेवल से शेयर अभी भी काफी नीचे आ चुका है, तो इतनी ज्यादा अभी भी वैल्यू है इसके अंदर कि हमें पैसा डाला जा सकता है। सीएलएसए वही वही हाउस है जो कि लगातार टाटा मोटर्स पे बाय बोलता आ रहा है और लगातार लोअर लेवल पे स्टॉक्स को आइडेंटिफाई कर रहा है। तो अब सीएलएसए की तरफ से जो प्रेफर्ड पिक आ रही है वो है Bank of Baroda, तो आप इसके ऊपर नजर बनाकर रख सकते हैं।